Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, Maharashtra police driver, देखिए महाराष्ट्र पुलिस जो कांस्टेबल है उसमें वेरियस पोस्ट पे महाराष्ट्र पुलिस की ओर से नोटिफि जॉब नोटिफिकेशन निकाली गई है। तो उसमें से एक पोस्ट है जो कि महाराष्ट्र पुलिस ड्राइवर है। तो ड्राइवर वाले जो अभ्यर्थी थे वो कन्फ्यूजन में थे, सर ये महाराष्ट्र पुलिस ड्राइवर का कितने पोस्ट है, कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, एज क्या है, एग्जाम फॉर्म अप्लाई करने का लास्ट डेट क्या है, फी वगैरह क्या है। उसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस कौन सा चाहिए, एलएमवी या एचएमवी, ये भी इंपॉर्टेंट है। फिजिकल टेस्ट होगा, ड्राइविंग टेस्ट होगा, रिटन एग्जाम कैसे और कब लिया जाएगा, ये सब आप बताओ। तो इसी के रिगार्डिंग हम वीडियो लाए हैं और टाइम टू टाइम इन्फॉर्मेशन आते रहेगा, क्योंकि देखिए Study with Crazy Guru का जो बेसिक फंड है, information plus education equal to selection. और एक बात और, इसमें एक चीज़ और ऐड करना है, दूसरे स्टेट वाले महाराष्ट्र के अलावा दूसरे स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, उस पर भी चर्चा करना है। ओके, तो देखिए सबसे पहले सब ये जान ले कि टोटल पोस्ट कितना है, सोलह सौ छियासी, जो कि ड्राइवर के लिए है, केवल ड्राइवर के लिए। तो पोस्ट अच्छा खासा है, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। जिन लोगों को लाइसेंस बना हुआ है, कौन सा लाइसेंस मैं अभी ही क्लियर बोल दूं, एल एम बी चाहिए, एच एम बी अभी नहीं चाहिए। उसमें लिखा गया है कि अगले आदेश तक पाँच साल के अंदर आपको बनवाना पड़ेगा, लेकिन अभी आपके पास एल एम बी लाइसेंस होना चाहिए। अनुभव, कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं, एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं, बस आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले देखिए कौन कौन सा जिला में निकाला गया है, तो महाराष्ट्र के ये जो छब्बीस जिला है इसमें विभिन्न विभिन्न जिलों में वेरियस पोस्ट निकाला गया है जो कि ड्राइविंग के लिए है। तो ये ड्राइव, और इसका जो लास्ट डेट है अभी अभी क्या है, मार्च चल रहा है, तो इकतीस मार्च तक इसका लास्ट डेट है। ओके, और आयु सीमा रही तो देखिए जनरल का है उन्नीस से अट्ठाईस जो सामान्य कैटेगरी के है। उसके बाद जो जो भी गवर्नमेंट जॉब में छूट दिया जाता है तो वही यहाँ पे है। तो ये अपने कैटेगरी के अनुसार देख लीजिएगा, तो यही आयु सीमा है। जितने भी गवर्नमेंट जॉब में छुट्टी दिया जाता है वो यहाँ भी महाराष्ट्र पुलिस की ओर से दिया गया है। अब एज हो गया, योग्यता, योग्यता में आप ट्वेल्थ पास होना चाहिए, आप मतलब ट्वेल्थ पास हो, और हाँ मराठी आपके सिलेबस में होना चाहिए, यानी कि ये समझ लीजिए कि ये महाराष्ट्र वाले लोग ही अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि रिटर्न एग्जाम है वो लिया जाएगा मराठी भाषा में, आगे दिखाएंगे रिटर्न एग्जाम होगा जो मराठी लैंग्वेज में दिया जाएगा। तो इसलिए यहाँ से ये क्लियर हो गया कि अदर स्टेट वाले अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि मराठी नहीं जानते हैं। तो और मराठी भाषा में एग्जाम लिया जाएगा तो मराठी भाषा में ही आपको कहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे लास्ट पेज में जाइएगा ना तो आपको क्लियर लिखा गया है।
कि परीक्षा की अवधि 90 मिनट की होगी, लिखित परीक्षा मराठी भाषा में आयोजित की जाएगी, है ना। यहाँ पे तो यानी कि मराठी भाषा में जो मराठी जानते होंगे उनके लिए है ना, तो इसलिए यहाँ अदर स्टेट वाले की एंट्री नहीं है, तो ये समझ गए। उसके बाद ए, तो ट्वेल्थ, और हाँ ये क्या होना चाहिए, ट्वेल्थ पास, कितना, ट्वेल्थ, ट्वेल्थ या उसी के सम, समकक्ष अगर सीबीएसई बोर्ड या महाराष्ट्र बोर्ड से आप दिए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद उसके बाद ये हो गया। अब शारीरिक योग्य जो योग्यता है शारीरिक, क्योंकि कांस्टेबल आप देखिए ड्राइवर, ड्राइवर से पहले Maharashtra police constable driver, okay, तो ध्यान रखिएगा, तो कांस्टेबल है तो इसमें हाइट चाहिए तो कम महिला, और देखिए ये महिला के लिए भी है और पुरुष के लिए भी वैकेंसी है, तो दोनों लोग आपके पास एल एम बी लाइसेंस है ना तो अप्लाई कर सकते हैं। एक सौ अंठावन सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए महिला के लिए, पुरुष के लिए कितना, एक सौ पैंसठ। और वही जो तृतीय श्रेणी ट्रांसजेंडर वगैरह था वो अगर महिला कैटेगरी से है तो एक सौ अंठावन और एक सौ पैंसठ अगर पुरुष कैटेगरी से पहचाने जाते हैं तो उसका भी एक अलग अलग रहता है, तो ध्यान रखिएगा। सीना, सीना में केवल बिना फुलाए ये पुरुष के लिए 79 सेंटीमीटर और फूली हुई छाती के बीच में पाँच अंतर मतलब होना चाहिए, तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये सीना केवल पुरुष अभ्यर्थी के लिए है। उसके बाद देखिए ये तो हो गया, ए, हाँ, और ये कहाँ लिखा है कि कौन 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 सा लाइसेंस चाहिए, तो यहाँ देखिए जो महाराष्ट्र पुलिस के अनुसार हल्के वाहन एल एम वी जिसको, या हल्के वाहन टी आर, ये भी दोनों देखिए बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके पास केवल एल एम भी है और बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके पास L M V T R है, तो दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं, एल एम वी वाले भी या L M V T R वाले भी। और एच एम वी का यहाँ जो लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि भारी वाहन जो एच जी बी या भारी वाहन ए एच पी एम जो एच एम बी होता है, H M V motor vehicle H M V, okay, तो ये एच एम वी या इसको ये भी बोल सकते हैं एच पी एम वी या एच जी वी, ये भी बोल सकते हैं। भारी वाहन के अंतर्गत ये लाइसेंस बनाए जाते हैं। तो चलाने का लाइसेंस की नियुक्ति आदेश के तारीख के पाँच साल के भीतर प्राप्त करना अनिवार्य है, क्योंकि देखिए उन्नीस साल में तो ये नहीं ना बनता है एच एम बी बनता है, मान लीजिए इक्कीस साल उम्र है, बीस साल उम्र है कमर्शियल के लिए बीस साल, तो उसके लिए उन्नीस साल से ही, तो यानी कि एल एम बी, और इसमें कोई एक्सपीरियंस नहीं, एल एम बी लाइसेंस है, आप अप्लाई कर दीजिए। सर ड्राइविंग नहीं आती है, लाइसेंस है, अप्लाई कर दीजिए, अभी से टाइम है, आपको सीख लेना है, कैसे सीखना है क्या नहीं करना, यही नहीं मैं बोल रहा हूँ। Information plus education equal to selection, okay, तो ये हो गया।
तो ये तो हो गया। तो एच एम बी केवल आपको अगले आदेश पाँच साल के अंदर बनवाना पड़ेगा, तो एल एम बी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद एग्जाम पैटर्न के बारे में देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले फिजिकल होगा। क्या होगा? फिजिकल होगा। फिजिकल में आपको देखिए पुरुष 50 नंबर के फिजिकल होंगे, जिसमें 50 परसेंट लाना अनिवार्य है। 50 परसेंट से अगर मार्क्स कम आता है तो आपको स्किल टेस्ट यानी ड्राइविंग टेस्ट के लिए पहले पहले मैं क्लियर कर दूं, पहले पीटी होगा यानी कि फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट ड्राइविंग डीटी होगा, उसके बाद डब्ल्यूटी यानी कि रिटन एग्जाम टेस्ट होगा। ओके, उसके बाद फाइनल मेरिट बनेगा, फाइनल मेरिट रिटन एग्जाम पे बनाए जाएंगे। ओके, ये और ये क्वालिफाई नेचर के है, पीटी और डीटी यानी कि ड्राइविंग टेस्ट और फिजिकल टेस्ट, ये केवल आपको क्वालिफाई करना है। फिजिकल 50 में से 25 नंबर लाना है और ये भी आपका 50 नंबर का ड्राइविंग टेस्ट है, इसमें 40 परसेंट आपको नंबर लाना है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। फिजिकल में दो ही चीज होगा, ये एक तो होगा 1600 मीटर का दौड़ होगा जो कि 30 नंबर का है, और एक गोला फेंक होगा जो कि 20 नंबर का होगा, ये पुरुष के लिए। महिला के लिए 800 मीटर का दौड़ जो कि 30 नंबर का है, गोला फेंकना 20 नंबर के। ठीक है, उसके बाद ये तो हो गया फिजिकल। अब आ गया क्या बारी, और इसमें क्या है 50 परसेंट नंबर लाइएगा ना, उसके बाद ही आपको स्किल टेस्ट के देखिए यहाँ पे लिखा गया है शारीरिक परीक्षा के बाद शारीरिक परीक्षण में न्यूनतम 50 परसेंट अंक के साथ लिखित परीक्षा के लिए योग्य उम्मीदवार को निम्न निम्नानुसार ड्राइविंग टेस्ट देना होगा, जो कि उम्मीदवार क्या है, देखिए ये देखिए एक मिनट, ये देखिए आपको 25 नंबर हल्के मोटर वाहन परीक्षण जिसमें अल्टो वगैरह आ गया, और जीप प्रकार के वाहन का परीक्षण जिसमें स्कॉर्पियो जीप वगैरह आ गया, तो इस यानी कि एल एम भी चलवाएगा ना, थोड़ी ना आपसे बस ट्रक चलवाएगा। एल एम बी लाइसेंस खोज रहा है, छोटा वाहन, छोटा वाहन में अल्टो वगैरह छोटा गाड़ी आ गया, कार डिजायर ये सब आ गया, और जीप प्रकार का वाहन जिसमें कि आ गया जीप हो गया, बोलेरो हो गया, ये नहीं बोला है जीप, जीप प्रकार के जीप अब नहीं ना मिलता है, तो आपको क्या दिया जाएगा वहाँ पे, बोलेरो दिया जाएगा या क्या स्कॉर्पियो दिया जाएगा, या उसी रेंज में कोई भी गाड़ी दे दिया जाएगा। 25 25 कौन सा ट्रैक में, तो वो डिसाइड करेगा अभी विभाग की तरफ से, नहीं एच होगा नहीं तो एस होगा रिवर्स में, नहीं तो एट होगा, यही सब होगा। तो ये 25 नंबर देख लीजिएगा कैसे क्या है, ठीक है। उसके बाद देखिए कौशल परीक्षा केवल योग्यता परीक्षा है, इसके आधार पर मेरिट नहीं बनाया जाएगा। कौशल परीक्षा में प्राप्त अंक मेरिट सूची बनाने के लिए विचार किए जाने वाले कुल अंकों में शामिल नहीं किया जाएगा, केवल ये स्किल टेस्ट है। लेकिन पहले आपको फिजिकल पास करना पड़ेगा, ड्राइविंग टेस्ट, उसके बाद देखिए रिटन एग्जाम में ड्राइविंग कौशल परीक्षा मापदंड समय समय पर महानिदेशक द्वारा तय किया जाएगा, मतलब तय किया जाएगा। ड्राइविंग कौशल परीक्षा आयोजित करने के लिए समिति का क्षेत्रीय परिवहन जो ये है ना प्राधिकरण के अधिकारी शामिल होंगे। ये जो कंडक्ट कराएंगे ये कौन कराएंगे, क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकरण के अधिकारी। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये आपको पहले हो जाएगा, तीन चरण में होगा। पहले मैं क्लियर बोल दूं, पहले कौन सा होगा, physical test, driving test, written exam, उसके बाद मेरिट तैयार किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिजिकल टेस्ट में कम से कम 50% अंक हासिल करने वाले उम्मीदवार को संबंधित श्रेणी विज्ञप्ति रिक्तियां वन रेशियो टेन यानी कि 10 गुना बुलाया जाएगा। समझ रहे हैं, 1600 है, यानी कि ड्राइविंग टेस्ट के लिए 16,000 अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा। के अनुपात में 100 अंकों के लिखित परीक्षा में शामिल करने के लिए बुलाए जाने के पात्र होंगे। उम्मीदवार जो लिखित परीक्षा, लिखित परीक्षा कौशल परीक्षा ए, जो कि देखिए आपको ये फिजिकल टेस्ट और रिटन एग्जाम के बीच में कौशल परीक्षण होगा जो कि ड्राइविंग टेस्ट है। ए जो कि लाइट मोटर वाहन पर ड्राइविंग टेस्ट 25 नंबर और बी जीप प्रकार के ड्राइविंग टेस्ट 25 नंबर में उत्तीर्ण करते हैं, करते हैं तो ऐसे दो टेस्ट देंगे। उम्मीदवार को उक्त दोनों परीक्षा में कम से कम 40% यानी कि 50 में 40% मार्क्स लाना अनिवार्य है। कौशल परीक्षा में एक योग्य परीक्षा, कौशल परीक्षा एक योग्य परीक्षा है और कौशल परीक्षा में प्राप्त अंक योग्यता सूची बनाने के लिए विचार किए जाने वाले कुल अंकों में शामिल नहीं किए जाएंगे। ओके, उसके बाद देखिए चौथा क्या, कौशल परीक्षा में उत्तीर्ण करने वाले उम्मीदवार को लिखित परीक्षा में बुलाया जाएगा। लेखन में परीक्षा की अवधि 90 मिनट की होगी। लिखित परीक्षा मराठी भाषा में आयोजित की, की जाएगी। सभी बहुविकल्पीय जो प्रारूप के होंगे यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। ओके, फील्ड टेस्ट पूरा होने के बाद लिखित परीक्षा का अलग से डेट, यानी फील्ड टेस्ट कहने का मतलब फिजिकल टेस्ट जिसमें दौड़ और गोला फेंकवाया जाएगा, और सेकेंड है ड्राइविंग टेस्ट। ये पूरा होने के बाद ही आपको क्या, ये रिटन एग्जाम के लिए अलग से डेट निकाला जाएगा। ओके, उसके बाद पूरे राज्य में सभी पुलिस इकाइयों में एक पद के लिए एक ही दिन लिखित परीक्षा आयोजित किया जाएगा। यानी कि देखिए फिजिकल टेस्ट, ड्राइविंग टेस्ट अलग अलग आयोजित किया जाएगा, लेकिन ये जो है लिखित लिखित एग्जाम वो एक दिन ही आयोजित किया जाएगा, ठीक है। आवेदन को ऑनलाइन आवेदन पत्र भरते समय उपरोक्त बातों पर ध्यान रखना और आवेदन पत्र को अच्छी तरह नहीं तो रिजेक्ट भी किया। लिखित परीक्षा का जो सिलेबस है वो अंक गणित है, एप्टीट्यूड है, सामान्य ज्ञान जो जीके और करेंट अफेयर्स है, रीजनिंग है, मराठी व्याकरण है यानी कि मराठी ग्रामर है। उसके बाद मोटर वाहन चाल, मोटर वाहन या चालन चलाने के संबंध में नियम, जो कुछ नियम है वो भी, यानी कि ए बी ग घ ई ये चार है। तो ये आपको क्या करना है, ये इसका तैयारी कहाँ पर करवाया जाएगा, तो मैं basic funda information plus education equal to selection, information time to time देना, एजुकेशन, ये तैयारी नहीं करवाऊंगा रिटन एग्जाम का तो क्या मतलब रह जाएगा। ड्राइविंग टेस्ट का भी तैयारी करवाऊंगा, रिटन एग्जाम का भी तैयारी करवाऊंगा और फिजिकल का भी। तो जो पहले आएगा उसका सबका तैयारी मैं करवाऊंगा, ठीक है। तो बस हमारे साथ जुड़े रहिए। तो जुड़े रहने के लिए क्या करना है, study with crazy Guru YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेना है और जो भी नोटिफिकेशन आएगा सबसे पहले आपको इसी चैनल पे दिया जाएगा, ड्राइवर के रिगार्डिंग या कोई भी फॉर्म के, जो भी फॉर्म पकड़ता है उसको शुरू से जब तक आपका ज्वाइनिंग नहीं हो जाएगा तब तक मैं इसको एंड नहीं करूंगा। ओके, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।